की बात करेंगे जहां प्रियंक कानूनगो ने बड़ा बयान दिया है। मदरसों में बेसिक सुविधाओं की कमी बताया है, मदरसों में क्वालिफाइड टीचर्स नहीं है ये भी उन्होंने बताया है। मदरसों से बच्चों को सरकार निकाले, मदरसों से बच्चों को निकालकर स्कूल भेजे, अवैध मदरसों की जानकारी भी ली जा रही है। प्रियंक कानूनगो की तरफ से ये बड़ी बात की गई है मदरसों को लेकर कि कोई क्वालिफाइड टीचर्स नहीं है वहां पर जो सही जानकारी साझा कर सके बच्चों तक, सुविधाओं की कमी है मदरसों में। इसके अलावा बच्चों को सरकार निकाले और स्कूल भेजे, ये मांग की गई है प्रियंक कानूनगो की तरफ से। अवैध मदरसों की जानकारी भी ली जा रही है। प्रियंक कानूनगो ने इससे पहले भी मदरसों का मुद्दा उठाया था और एक बार फिर वो जो है मदरसों को लेकर एक बड़ी जानकारी यहां पर साझा करते हुए नजर आ रहे थे, साथ ही मांग भी कर रहे थे।
कि हिंदू बच्चों को उन मदरसों में पढ़ाया जा रहा है जो शिक्षा का अधिकार कानून की कंप्लायंस पूरी नहीं करते। ये गंभीर मामला है। इन मदरसों से हिंदू बच्चों को तत्काल निकालना चाहिए। बच्चों को धर्म के चश्मे से देखना बंद करना चाहिए। हर बच्चे को शिक्षा का अधिकार का पूरा लाभ मिले, इसके लिए सरकार को काम करना चाहिए। आज हमने एक रेस्क्यू ऑपरेशन भी यहाँ कंडक्ट कराया है। पार्ले जी बनाने वाली एक मंडीदीप की कंपनी से हमने आज इक्कीस बच्चों को रेस्क्यू किया है। यहाँ अलग अलग विभागों की समीक्षा में जो अलग अलग प्रकार का डेटा था उसके कन्वर्जेंस के लिए ज़रूरी निर्देश हमने सभी विभागों को दिए।
वासु चौरे संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। वासु, प्रियंक कानूनगो ने इससे पहले भी मदरसों को लेकर कई मांगे की हैं, जिसके बाद से ही वो आ, सुर्खियों में आए और एक बार फिर उन्होंने मदरसों पर एक बड़ी बात की है कि यहाँ कोई क्वालिफाइड टीचर्स नहीं है और जरूरत है बच्चों को स्कूल भेजने की।
बिल्कुल, देखिए बच्चों की शिक्षा के साथ खिलवाड़ किसी भी कीमत पर नहीं होना चाहिए और चाहे मदरसे हों या फिर अन्य स्कूल हो, वहाँ पर सभी जो ज़रूरी स्टैंडर्ड है, मापदंड हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर हो या टीचर्स की क्वालिफिकेशन को लेकर हो, उन्हें पूरा करना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि यहाँ पर बच्चों के भविष्य की नींव तैयार होती है। राष्ट्रीय बाल अधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं नियम कानून को, और वो लगातार इस तरीके की पहल पड़ताल करते रहते हैं और बाल आयोग की जो टीम है वो लगातार इस बात की मॉनिटरिंग करती रहती है कि सभी जो स्कूल हैं, मदरसे हैं जिनका संचालन हो रहा है, वहाँ पर सभी जो ज़रूरी मापदंड हैं उनको पूरा किया जाए। और उन्होंने वो जिस बात का जिक्र करते हुए नजर आ रहे हैं कि हिंदू बच्चों को ऐसे मदरसों में पढ़ाया जा रहा है जहाँ पर जो शिक्षक हैं उनकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी संदेह के घेरे में है। अगर इस बात में सच्चाई है तो इसकी तथ्यात्मक जांच जो है वो शिक्षा विभाग को भी और संबंधित विभागों को करनी चाहिए। जिन जिलों में ये मामले हैं, जिन जिलों में इस तरीके के मदरसों का संचालन हो रहा है, वहाँ पर भी जांच पड़ताल जो है वो कराई जानी चाहिए, ताकि बच्चों के जो एजुकेशन है, बच्चों के जो नींव मजबूत करने का काम होता है, उससे किसी भी कीमत पर खिलवाड़ ना किया जाए। साथ ही उन्होंने एक बात ये भी कही कि बच्चों को धर्म के चश्मे से नहीं देखा जाना चाहिए और ये बात सही भी है। भल, भले ही बच्चे किसी भी धर्म, जाति, समुदाय से आते हों, लेकिन उनकी शिक्षा गुणवत्तापूर्ण हो, ये सुनिश्चित करना शासन प्रशासन का काम है। और इसलिए इस पूरे मामले को लेकर जब शिकायतें सामने आई, जब जानकारी लगी, तो बाल अधिकार आयोग ने भी संज्ञान लिया लिया है। लिहाजा देखना होगा कि आने वाले समय में इस पूरे मामले को लेकर शिक्षा विभाग, जिला प्रशासन और अन्य जो संबंधित विभाग हैं, उनकी ओर से क्या कुछ कार्रवाई की जाती है।
हम्म ठीक है, राजपाल सिसोदिया जी हमारे साथ जुड़ गए बी जे पी से।
जी।
राजपाल जी, मदरसों को लेकर एक बहुत बड़ी बात प्रियंक कानूनगो की तरफ से की गई है। उनका कहना है कि जो क्वालिफाइड टीचर्स हैं वो मदरसों में नहीं है। इससे ये समझा जा सकता है कि जो सही जानकारी है और जो सही चीजें हैं जो मदरसों में दी जानी चाहिए वो बच्चों तक डिलीवर नहीं हो रही है। इस पर किस तरीके से जो है नजर बनाया जाएगा, क्या आगे रोड मैप तैयार किया जाएगा?
पर मदरसों में बेसिक सुविधाएं उपलब्ध होना चाहिए। सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा अनुदान मदरसों को दे <coughs> सॉरी मदरसों को देने का काम हो रहा है, पर उसके बाद भी मदरसे का मैनेजमेंट और वहाँ का जो वक्फ कानून और तमाम तरह के जो सिया कानून वहाँ के हैं, जो मुस्लिम पर्सनल कानून से, उन कानून इस प्रकार की उन्होंने व्यवस्था कर रखी है कि वो बाहरी विशेष करके सरकार के हस्तक्षेप को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, हस्तक्षेप को वो अदरवाइज लेने का काम कर रहे हैं।
हम्म
जब तक शासन की एजेंसियों को उस अनुदान के खर्चे के नियंत्रण के लिए अधिकार नहीं प्राप्त होंगे तब तक इस प्रकार की समस्याएं आएगी। इसलिए आएगी कि सरकार बहुत बड़ी मात्रा में अनुदान दे रही है, बेसिक सुविधाओं के लिए दे रही है, परंतु उसका दुरुपयोग होने का काम मदरसा कमेटी करने का काम कर रही है।
हम्म हम्म
तो सबसे पहले मदरसा कमेटियों को रजिस्टर्ड करके उनको कानून के दायरे में लाना पड़ेगा। कानून के दायरे में लाने के बाद ही हम मदरसों में निगरानी कर पाएंगे। अभी तो कई स्थानों के मदरसे इस प्रकार के हैं कि वहां पर अगर सरकारी नुमाइंदे जाना चाहे तो उनको एंट्री नहीं मिल सकती है, कलेक्टर एस पी तक को नहीं घुसने दिया जाता है कई जगह के मदरसों में। तो इस प्रकार का वहाँ एक अलग ही तुगलकी कानून चलता है, इस वजह से भी ये समस्या आ रही है। अगर शासन से सहयोग की आशा करते हैं मदरसे, शासन से सहयोग के रूप में अनुदान की आशा करते हैं, तो बदले में शासन के कानून के अंतर्गत उनको अपने आप को बॉन्डेड करना पड़ेगा। परंतु कई सारे मदरसे अपना अलग कानून लेकर और अपनी अलग बात करके और इस प्रकार से शासकीय हस्तक्षेप को वहां पर बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। इस वजह से भी कई जगह अव्यवस्थाएं आ रही है। हमारी सरकार लगातार इस प्रयास में है कि मदरसों को कानून के तहत लेकर और उनको और सहायता राशि देकर उनके बच्चों को वहां शिक्षा।
हम्म ठीक है। भूपेंद्र जी भी हमारे साथ जुड़ गए, भूपेंद्र जी भी कांग्रेस से हमारे साथ जुड़ गए। भूपेंद्र जी, मदरसों को लेकर एक जानकारी मिली है, वो ये कि यहाँ पर ना क्वालिफाइड टीचर्स हैं, ना ना वो बच्चे जो मदरसों में रहते हैं उन तक सही चीजें डिलीवर हो रही हैं। आपके हिसाब से आपको क्या लगता है, अब जरूरत आ पड़ी है इस पर भी जांच पड़ताल की?
सरकार ने जब जांच पड़ताल की है तो वो अपनी जो है रिपोर्ट जारी करें ना, उसको छुपा छुपा के क्यों बात करते हैं।
हम्म
और जो है कांग्रेस की सरकार ने निरंतर प्रयास किए थे कि वहां पर दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम की व्यवस्था की जाए, तो ये तो बीजेपी तो विरोध करती थी उन सब बातों का।
हम्म
अब जो है उसको जो है अगर इन्होंने कोई रिपोर्ट बनाई है, बहुत अच्छी बात है, हम स्वागत करते हैं। और कोई भी चीज जो है सरकार के सरकार से परे है क्या, सरकार के कानून से परे है क्या? इस तरह की बातें करते हैं कि जैसे दुनिया में जो है वो एक अलग दुनिया है, वो भी कानून के अंतर्गत है। वक्फ बोर्ड से लेके सारी चीजें जो है क्या सरकार के कानून के अंतर्गत नहीं चलती हैं। तो अगर वहाँ कोई जो है व्यवस्था है, दुरावस्था है, उसकी जो है रिपोर्ट सार्वजनिक करिए, पब्लिक ओपिनियन लीजिए और ठीक करिए उसको, अपनी जिम्मेदारी करिए।
हम्म हम्म हम्म
केवल जो है विद्वेष फैलाने के लिए रिपोर्टों का उपयोग किया जाना या जो है किसी को जो है नीचे दिखाने के लिए उपयोग किया जाना उचित बात थोड़ी है। अगर वहाँ सुधार की गुंजाइश है तो सुधार करिए, फैसला करिए, सब स्वागत करेंगे।
बहुत शुक्रिया भूपेंद्र जी अपनी बात रखने के लिए, और बहुत शुक्रिया राजपाल जी, आपने भी अपनी बात रखी। तो इस पूरे मामले में जो ये बयान है वो बेहद ही खास हो रहा है अब प्रियंक कानूनगो का, और जांच पड़ताल की बात भी की जा रही है। आर एस एस नेता इंद्रेश कुमार ने अपने अहंकारी वाले बयान पर सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि जिसने भगवान राम की भक्ति की है वो सत्ता में आए हैं। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा है कि पीएम मोदी की अगुवाई में देश विकास कर रहा है। आर एस एस सूत्रों के मुताबिक इंद्रेश कुमार का बयान आर एस एस का आधिकारिक बयान नहीं है।
आर एस एस नेता इंद्रेश कुमार के बदले सुर,
जिन्होंने राम की भक्ति की, पर धीरे धीरे अहंकार आ गया।
अहंकारी वाले बयान के बाद यू टर्न। अहंकारी वाले बयान पर इंद्रेश कुमार की सफाई। लोकसभा चुनाव के नतीजों में बीजेपी को प्रचंड जीत नहीं मिलने पर आर एस एस कार्यकारिणी के मेंबर इंद्रेश कुमार ने बीजेपी नेताओं पर तंज कसा था, लेकिन जैसे ही आर एस एस ने उनके बयान से किनारा किया, बयान को निजी बता दिया, तब से उनके सुर ही बदल गए। अब इंद्रेश कुमार बीजेपी और पीएम मोदी की तारीफ करने लगे।
देश का वातावरण इस समय में बहुत स्पष्ट है।
जिन्होंने राम का विरोध किया वो सब सत्ता से बाहर हैं। जिन्होंने राम की भक्ति का संकल्प लिया आज वो सत्ता में हैं और तीसरी बार की सरकार श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बन गई है। देश उनके नेतृत्व में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगा, यह विश्वास जन जन में जागृत हुआ है।
इससे पहले आर एस एस नेता के एक बयान से सियासी भूचाल आ गया था। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा था कि अहंकार की वजह से भगवान राम ने बीजेपी को दो सौ इकतालीस पर रोक दिया। यही नहीं, इंद्रेश कुमार ने विपक्ष पर भी तंज कसते हुए विपक्ष को राम विरोधी बताया था।
जिन्होंने राम का विरोध किया उनमें से किसी को भी शक्ति नहीं दी, सब मिलकर भी नंबर एक नहीं बने, नंबर दो पर खड़े कर दिए। इसलिए प्रभु का न्याय बड़ा विचित्र नहीं है, बड़ा सत्य है, बड़ा आनंददायक है। इसलिए जिस पार्टी ने भक्ति की, अहंकार आया, उसको दो सौ इकतालीस पर रोक दिया, पर सबसे बड़ी बना दी। जिनके अंदर राम की अनास्था थी, अश्रद्धा थी, और उनको सबको मिलकर दो सौ चौंतीस पर रोक दिया। जिनके अंदर राम की अनास्था थी, अश्रद्धा थी, और उनको सबको मिलकर दो सौ चौंतीस पर रोक दिया। कहा है तुम्हारी अनास्था का यही दंड तुम्हें है कि तुम सफल नहीं हो सकते। इसलिए जो राम की भक्ति करे तो निरअहंकार करे, और जो राम का विरोध करे उसका अकल्याण अपने आप है, प्रभु नहीं बिगाड़ते।
बीजेपी के खिलाफ अहंकारी वाला बयान देने वाले इंद्रेश कुमार आर एस एस के कार्यकारिणी मेंबर हैं और राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के प्रमुख भी हैं। एक सर्वे के मुताबिक आर एस एस से जुड़े संगठन राष्ट्रीय मुस्लिम मंच ने दावा किया था कि देश के कुछ प्रतिशत मुस्लिम मोदी सरकार के साथ हैं, लेकिन चुनाव परिणाम उसके अनुरूप नहीं आए, जिसके बाद इंद्रेश कुमार ने बीजेपी पर सवाल उठा दिए। और जैसे ही आर एस एस नेता ने बीजेपी पर सवाल उठाए, फौरन श्री राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी सामने आए और इंद्रेश कुमार पर ही सवाल खड़े कर दिए।
प्रयास बहुत दिनों से करते रहे कि हिंदू मुसलमान की एकता हो जाए और मुसलमान यह जो भाजपा है, भाजपा को वोट दें जिससे कि इनके विजय हो हो ऐसा प्रयास करते रहे। लेकिन इसमें स्वयं इंद्रेश जी असफल हो गए, इसलिए वो आरोप अपने असफल होने का आरोप भाजपा पर लगाते हैं।
उधर बीजेपी का बयान भी सामने आया। बीजेपी ने कहा कि पार्टी को उतनी सीटें मिली हैं जितनी बीस साल में किसी पार्टी को नहीं मिली।
देखिए, अब ये तो ये है कि जितनी भारतीय जनता पार्टी को सीट मिली है दो सौ चालीस सीट, उतना कांग्रेस का तीन चुनाव का भी अगर काउंट करें तो लोग नहीं पहुंचते हैं। और आज वो लोग बड़ी बड़ी बात करेंगे तो ये ठीक नहीं।
इंद्रेश कुमार और उनसे पहले संघ प्रमुख मोहन भागवत के बयानों से विपक्ष की खुशी बढ़ गई। विपक्ष के मुताबिक आर एस एस और बीजेपी में जितनी दूरियां होंगी, बीजेपी उतनी ही कमजोर होगी।
भाजपा में अहंकार आ गया था, चुनाव के पहले नहीं दिख रहा था इंद्रेश जी आपको कि भाजपा की चाल में, ढाल में, सूरत में, शकल में उनके दोनों नेताओं के अहंकार भर गया। जब आज उनकी सरकार नहीं बनी, चुनाव समाप्त हो गया, तब आप सर्टिफिकेट जारी कर रहे हो। अब आपके सर्टिफिकेट की कीमत क्या रह गई? और जिनको आप अहंकारी बता रहे हो वो तो इटली घूम रहे हैं। कौन सुनेगा आपकी? आप मेहरबानी करके अपना सर्टिफिकेट भाजपा को दीजिए, कांग्रेस को मत दीजिए। हम लोग भगवान राम के पुजारी हैं।
कि आर एस एस और बी जे पी के बीच मां बेटे का झगड़ा शुरू हो गया है और अब बेटे ने अपनी मां का त्याग करने का अभियान शुरू कर दिया है और मां ने बेटे को सबक सिखाने का अभियान शुरू कर दिया है।
आर एस एस नेता इंद्रेश कुमार के बयान से विपक्ष की खुशी भी कुछ ही देर में खत्म हो गई, क्योंकि उन्होंने अपनी सफाई में ये कहा कि जिसने भगवान राम की भक्ति की है वो सत्ता में आए हैं।
जिंदगी की जंग हार गई आरोही, सत्रह घंटे बोरवेल में बच्ची फंसी रही और बच्ची ने अब दम तोड़ दिया है। बेहद ही दुखद। एन डी आर एफ फायर की टीम ने बच्ची को बाहर निकाला, डॉक्टर की टीम ने बच्ची को मृत घोषित कर दिया है। सुरागपरा गांव में कल बोरवेल में बच्ची गिर गई थी, आरोही उसका नाम। गुजरात के अमरेली में डेढ़ साल की बच्ची की मौत हो गई है। तमाम घटनाएं सामने आ जाती हैं, बावजूद इसके सबक नहीं लिया जाता और बोरवेल्स को खुला छोड़ दिया जाता है। और अब एक मासूम, एक बच्ची सत्रह घंटे बोरवेल में फंसी रही, उसको बाहर निकालने की कोशिश चलते रही चलते रही, लेकिन आरोही जिंदगी की जंग हार गई है। बेहद ही दुखद। जैसे ही उसको बाहर निकाला गया, डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया है। गुजरात के अमरेली का ये मामला बताया जा रहा है, जहां एक छोटी सी बच्ची जिंदगी की जंग हार गई और उसे पहले लगातार कोशिश चल रही थी बातचीत की और उसे देखा भी जा रहा था। आपको याद होंगे ऐसे कई किस्से, आपको याद होंगे। madhya pradesh में भी इस तरह के मामले सामने आ चुके हैं। बावजूद इसके बोरवेल्स को खुला क्यों छोड़ते हैं, आखिर क्या इसके पीछे वजह है, ये नहीं समझ आता। अब एक बार फिर आरोही जिंदगी की जंग हार गई, बोरवेल में बच्ची फंस गई थी, सत्रह घंटे बोरवेल में ही रही, जिसके बाद उसे बाहर निकाला गया तो डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
Gwalior में डबल मर्डर से सनसनी का माहौल है। दो लोगों की पत्थरों से कुचलकर हत्या कर दी गई। एक युवक और एक दिव्यांग की हत्या की गई है और मृतकों की शिनाख्त ही नहीं हो पाई है। फिलहाल पुलिस जांच में जुटी है। तो देहात के शीतला माता रोड की घटना, जहां डबल मर्डर से सनसनी का माहौल है। ग्वालियर में दो लोगों के पत्थर से कुचलकर हत्या कर दी गई। उनकी शिनाख्त अभी नहीं हो पाई है, पहचानने का सिलसिला अभी जारी है। दुर्ग में पति ने पत्नी की हत्या कर दी है, बाद में खुद ने भी फांसी के फंदे पर झूलकर जान दे दी। दुर्ग जिले के खोपली गांव की घटना है। पति पत्नी के बीच आपसी विवाद कारण बना है। दुर्ग जिले के खोपली गांव की घटना, पति पत्नी के बीच विवाद हुआ, पति ने पत्नी की हत्या की और फिर भी मौत को गले लगा लिया। खुद ने भी फांसी के फंदे पर झूलकर जान दे दी। राजधानी में फूड लवर्स की सेहत से खिलवाड़ किया जा रहा है। छह नंबर हॉकर्स कॉर्नर पर बड़ी कार्रवाई की है और खाद्य एवं औषधि विभाग की तरफ से कार्रवाई की गई। गंदगी के चलते चार दुकानों को बंद करना पड़ा है। दुकानों पर गंदगी के बीच खाना बनाया जा रहा था। तीन दुकानों के पास जरूरी लाइसेंस भी नहीं है। मामले को कोर्ट में भेजने की तैयारी चल रही है। देखिए, कॉकरोच और तरह तरह के कीड़े, पुराने तेल, पुरानी बर्तनें और काफी ज्यादा जो खिलवाड़ है यहाँ पर किया जा रहा है। बिना साफ सफाई के गंदगी का अंबार, नाली के ऊपर ये पूरा कॉर्नर लगाया गया एक तो, और ऐसे ही हजार बीमारियां, ऊपर से कीड़े मकोड़े भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। शाम के समय में पैर रखने तक की जगह नहीं रहती है। इतना ज्यादा फास्ट फूड लवर्स यहाँ पर आकर जो है स्वाद लेते हैं दुकानों में अलग अलग व्यंजनों का, और इस तरीके से यहाँ पर खाना पकाया जाता है। सतना में मनीष सिंह नाम के युवक के साथ बेरहमी से मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है। मारपीट की घटना चार जून की बताई जा रही है, जहां दर्जन भर बदमाशों ने मनीष सिंह के साथ मारपीट की, जिसका वीडियो वायरल हो रहा है। वारदात के बाद पीड़ित युवक का आरोप है कि मामले में पुलिस रिपोर्ट तक नहीं लिख रही है। तो सी सी टी वी फुटेज आने के बावजूद भी रिपोर्ट नहीं लिखी गई है। बदमाशों ने युवक की जमकर पिटाई की, सरे रहा लात और घूंसे युवक को मारे गए हैं। हालांकि अब तक रिपोर्ट ही नहीं लिखी गई।
दुर्ग में बदमाशों ने घर में घुसकर पति और पत्नी से मारपीट की है, जान से मारने की धमकी तक दे दी। आपसी विवाद के दौरान ये मारपीट हुई है। भिलाई के रुआबांधा क्षेत्र की घटना, जहां अचानक से बदमाश घर में दाखिल होते हैं, फिर पति पत्नी को डराते हैं, धमकाते हैं, जान से मारने की धमकी भी देने लगते हैं।